देश में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले दिन प्रतिदिन बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बीते दिन ओमिक्रॉन के 17 मामले दर्ज हुए, जिसके बाद अब कुल संख्या 21 हो गई है। रविवार को दर्ज 17 मामलों में 9 राजस्थान की राजधानी जयपुर से, 7 महाराष्ट्र के पुणे से और एक मामला दिल्ली में दर्ज हुआ है। राजस्थान के चिकित्सा सचिव वैभव गलारिया ने बताया है कि संक्रमित लोगों की जीनोम सिक्वेंसिंग से 9 लोगों के कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन से संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। वहीं महाराष्ट्र के स्वास्थ्य अधिकारी ने पुणे जिले में 7 लोगों के ओमिक्रॉन से संक्रमित होने की पुष्टि की है। जानकारी के मुताबिक दर्ज मामलों में अधिकतर वो लोग पाए गए हैं जो हाल ही में अफ्रीकी देशों से आए हैं या इस तरह के लोगों के संपर्क में आए हों। देश में ओमिक्रॉन का पहला केस कर्नाटक में देखने को मिला, जिसके बाद अब दिल्ली समेत 5 राज्यों में वेरिएंट के मामले दर्ज हो चुके हैं। राजस्थान में 9 मामले, महाराष्ट्र में 8 मामले, कर्नाटक में 2 मामले, गुजरात में 1 मामला, दिल्ली में 1 मामला है। तो ऐसे में सावधान रहने की जरूरत है, सुरक्षित रहने की जरूरत है, क्योंकि देखते ही देखते 2 से 3 दिनों में मामले लगातार बढ़ रहे हैं। ये मामले 100 तक ना पहुंचे, इसको लेकर तमाम तैयारियां की हुई हैं, क्योंकि अगर 100 तक मामले जाते हैं तो फिर ये मामले बढ़ते हुए नजर आएंगे। ऐसे में गुजरात हो, दिल्ली हो, महाराष्ट्र हो, राजस्थान हो, यहाँ पर हाई अलर्ट पर सरकार जो है वो काम कर रही है, प्रशासन काम कर रहा है। साथ ही साथ जो लोग ऐसे हैं जो दूसरे देशों से वापस लौटे हैं, उनको कहीं ना कहीं आइसोलेशन में रखा गया है, उनकी जीनोम सीक्वेंसिंग की जा रही है, क्योंकि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो डायरेक्ट संक्रमित नहीं हुए हैं, दूसरे संक्रमित के द्वारा संक्रमित हुए हैं। तो ऐसे में उनकी पहचान करना भी बहुत जरूरी है।